Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक mch services के अंतर्गत आज हम लोग चाइल्ड केयर services के बारे में डिस्कशन करेंगे। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको इस वीडियो में समझने को मिलेगा। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो भी बस इस चैनल पर पहली बार विजिट किए, चैनल को एक बार एनालाइज जरूर करें, मेरी लैंग्वेज को एनालाइज करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपके लिए हेल्पफुल होते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के और क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं immediate care of the newborn baby, यानी कि कोई भी ऐसे न्यू बॉर्न बेबी जिन्होंने अभी अभी जन्म लिया है तो उनको हम कैसे केयर जो है प्रदान करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे क्लीनिंग द एयरवे, ठीक है, यानी कि एयरवे को हमें क्या करना है, क्लियर करना है, क्लीन करना है, ठीक। तो प्रमोट द ब्रीथिंग, ब्रीथिंग को प्रमोट करने के लिए क्लीन द म्यूकस, ठीक है, किसी भी प्रकार का म्यूकस है, ठीक है, म्यूकस हो गया आपका या कोई सिक्रीशन है, उसको हमें क्या करना है, क्लीन करना है, जिससे कि जो ब्रीथिंग है हमारी वो प्रमोट हो सके बेबी की, राइट। चलिए बात करते हैं अपगार स्कोर, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। Apgar scoring is a device to monitor physical condition of the baby. Apgar score क्या है, एक एक प्रकार का डिवाइस होता है, ठीक है, टू मॉनिटर, मॉनिटर करने के लिए फिजिकल कंडीशन, बेबी की फिजिकल कंडीशन को मॉनिटर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अपगार स्कोरिंग करते हैं। याद रखिएगा इसमें जो अपगारिंग स्कोरिंग जब हम करते हैं तो जीरो, वन और टू पे करते हैं, ठीक है। तो जीरो का मतलब यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल ना के बराबर कोई भी चीज़ रिस्पांस नहीं हो रहा है तो वहाँ पे हम जीरो दे देते हैं। मॉडरेट अगर रिस्पॉन्स कर रहा है तो वन दे देंगे, अगर बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है तो वहाँ पे हम टू दे देते हैं, राइट। चलिए तो physical condition is determined by immediate observation of the activity. अब यहाँ पे हम जो फिजिकल कंडीशन को डिटरमाइन करते हैं अपगार स्कोर के द्वारा, तो यहाँ पे देखिए अपगार का फुल फॉर्म क्या होता है। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं एक्टिविटी, यानी कि मसल टोन चेक करते हैं बेबी की, पल्स यानी कि हार्ट रेट चेक किया जाता है, ग्रीमेस यानी कि रिफ्लेक्स रिस्पॉन्स चेक किया जाता है, जैसे कि कप हो गया, बच्चा खांस रहा है कि नहीं खांस रहा है, छींक रहा है कि नहीं छींक रहा है, ठीक है, रो रहा है कि नहीं रो रहा है, तो ये सारी चीज़ें हम किसमें चेक करते हैं, ग्रीमेस में चेक करते हैं। अपीयरेंस चेक करा जाता है इसमें, ठीक। अपीयरेंस में क्या होता है, स्किन का कलर चेक किया जाता है, ठीक, रेस्पिरेशन जो पैटर्न है वो चेक किया जाता है, राइट। चलिए अगला क्या हमारा केयर ऑफ द कॉर्ड, जो अम्बिलिकल कॉर्ड होता है उसका कैसे हम केयर करते हैं। तो याद रखिएगा to keep in mind of sterilization, यानी कि आपको स्टरलाइजेशन का ध्यान रख के सारे प्रोसेस आगे करेंगे आप, ठीक। The umbilical cord should be cut, हमें अम्बिलिकल कॉर्ड को कट करना चाहिए एंड टाइट, और उसको बांध देना चाहिए when it has stop pulsating, यानी कि जब वो उसमें पल्सेशन ख़त्म हो जाए तब उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, हमारी जो अम्बिलिकल कॉर्ड है उसको कट करके टाइट कर देना चाहिए, यानी कि बांध देना चाहिए। और ऐसा हम लोग किस लिए करते हैं, टू प्रिवेंट टेटनस डिजीज, ठीक है, यानी कि टेटनस डिजीज को रोकने के लिए करते हैं, राइट। चलिए चलिए बात करते हैं हम लोग केयर ऑफ द आइज़, यानी कि आई की कैसे हम लोग देखभाल करेंगे बच्चे की, ठीक। तो before the eyes are open, ठीक, यानी कि आई के ओपन होने के पहले the lids margin of the newborn should be clean with sterile wet swabs, ठीक है, यानी कि जो स्टेराइल वेट स्वैब्स है उसकी सहायता से हम बेबी के जो आई लिड के जो मार्जिन है उसको हम क्या करेंगे, क्लीन करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा, one of each eye from inner to outside. और जब भी हम क्लीन करेंगे तो याद रखिएगा उसका डायरेक्शन कहाँ होगा, अंदर से बाहर की ओर। कैसे होगा, अंदर से बाहर की ओर आप क्लीन करेंगे, क्लियर। चलिए अगला क्या हमारा, skin of the, sorry care of the skin, ठीक है, कैसे जो है हम स्किन की केयर करेंगे। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है keep the baby clean and warm to prevent any infection. सबसे पहले हम बेबी को क्लीन करेंगे, उसको वार्म देंगे, गर्माहट देंगे, किस लिए देते हैं, टू प्रिवेंट एनी इन्फेक्शन, यानी कि किसी भी प्रकार का कोई संक्रमण ना हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, the first bath is given with soap and warm water, ठीक, टू रिमूव वर्निक्स। वर्निक्स क्या होता है, एक मेम्ब्रेन होती है पतली सी, ठीक, मोम लाइक होती है, तो उसको हमें हटाने के लिए क्या है, बेबी को बात करना पड़ता है, नहा नहाया जाता है उसको, ठीक है, नहाते हैं, नहलाते हैं। कैसे नहलाओगे आप, शॉप यानी कि गर्म गर्म पानी से और साबुन की सहायता से उसको हम आ, बात करते हैं, ठीक है, उसको हम नहलाते हैं। क्यों नहलाते हैं, टू रिमूव वर्निक्स, ठीक, वर्निक्स को रिमूव करने के लिए, मेकोनियम जो फर्स्ट स्टूल होता है बेबी का, ठीक, उसको रिमूव करने के लिए, और किसी भी प्रकार का जो ब्लड क्लॉट लगा हुआ है, तो देर का जो थक्का है उसको साफ करने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्या हमारा maintenance of the body temperature, ठीक है, बॉडी टेम्परेचर को हमें मेंटेन करना है बेबी का। सबसे पहला हमारा पॉइंट है हाई रिस्क केयर हाइपोथर्मिया, यानी कि कोई भी ऐसे बेबी जो हाइपोथर्मिया से ग्रसित हैं, जिनका बॉडी टेम्परेचर बहुत कम है, तो उनको हम ज़्यादा प्रायोरिटी लेंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना होना चाहिए, याद रखिएगा 36.5 से 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक। After birth the child is quickly dried with clean cloth, ठीक है, यानी कि बच्चे के जन्म के तुरंत बाद जो है एक साफ सुथरे कपड़े से उसको हमें सुखाना चाहिए, ड्राई करना चाहिए बेबी को, and wrapped in warm cloth, और उससे गर्म जैसे कंबल हो गया उसको आ, जो है बेबी को चारों तरफ से लपेट देते हैं गर्म कंबल से, ठीक। चलिए एंड गिवन टू मदर, और क्या करेंगे हम मदर को दे देंगे for skin to skin contact, जिससे माँ और बेबी का जो स्किन है वो आपस में कांटेक्ट हो सके, ठीक, और तुरंत जो है माँ उसको बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करा सके, राइट। तो इस प्रकार जो है यहाँ पे आ, बेबी के बॉडी का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन हो जाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा child health care refer to care for newborn baby to five year children, ठीक है, यानी कि child health care जो होता है वो किन बच्चों को दिया जाता है? तो ऐसे बच्चे जो न्यू बॉर्न होते हैं, यानी जो अभी अभी जन्म लिया, और ये कब तक हम करते हैं, पाँच साल तक के बच्चों करते हैं, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या इनके उद्देश्य हैं। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है reduce the mortality and morbidity rate, यानी कि बच्चे की जो मृत्यु दर होती है और जो रुग्णता दर होती है, रुग्णता से मतलब क्या है, बीमारी की दर, ठीक है। तो इनको हमें क्या करना है, कम करना है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है, every child receives adequate care and proper nourishment, ठीक है, यानी कि प्रत्येक चाइल्ड, कोई भी बच्चा हो, उसको प्रॉपर तरीके से जो हम लोग नॉरिशमेंट प्रदान करेंगे, पोषण प्रदान करते हैं, ठीक है, पर्याप्त मात्रा में उसकी देखभाल करेंगे, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, एवरी चाइल्ड is immunised, प्रत्येक बच्चे को हम टीकाकरण करेंगे एंड प्रोटेक्टेड फ्रॉम डिजीज, और ऐसा किस लिए करते हैं, जिससे कि बीमारी से बच्चे को बचाया जा सके, ठीक। To monitor growth and development, बच्चे की वृद्धि और विकास को हम मॉनिटर करते हैं, ठीक। To educate the mother and family members, हम जो हमारी माँ है और जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको हम एजुकेट करेंगे। To give proper care of their children, कि किस प्रकार बच्चे को जो है प्रॉपर केयर प्रदान की जाए, ठीक। चलिए अगला हमारा पॉइंट है इंक्रीजिंग हेल्थ लेवल, ठीक। हमारा एक ये उद्देश्य रहेगा कि बच्चे का जो हेल्थ लेवल है उसको हम प्रमोट कर सकें, इंक्रीज कर सकें, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा, प्रोवाइड बैलेंस डाइट, जो संतुलित आहार है बच्चे को हम वो प्रदान करते हैं, क्लियर है। चलिए अब हम बात करेंगे केयर ऑफ चाइल्ड, ठीक है, यानी कि बच्चे का कैसे हम देखभाल करेंगे, ठीक है। तो exclusive breast feeding until six month after birth, यानी कि हम एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करवाएंगे, ठीक है, स्तनपान कराएंगे बच्चे को, और ये कब तक कराएंगे, बच्चे के जन्म के बाद में छः महीने तक आपको स्तनपान कराना है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या है, weaning at the age of six month, यानी कि जब बच्चा छः महीने का हो जाता है तो breast milk is supplemented with protein rich supplemented food, ठीक है, यानी कि बच्चे को जो है अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दूध के साथ में, यानी कि ब्रेस्ट मिल्क के साथ में जो है सप्लीमेंट्री फूड भी हम यहाँ पे बच्चे को देंगे, जैसे एनिमल मिल्क हो गया, ठीक है, गाय के गाय है या भैंस उसका दूध हो गया, ठीक है, मैश्ड वेजिटेबल्स हो गया। मैश का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को एकदम हाथों से, जैसे हम आलू को भतलते हैं ना, तो उस प्रकार क्या है सब्जियों को भी भतल के बच्चों को छोटा छोटा आहार जो है इसको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्या है, पर्सनल केयर ऑफ चिल्ड्रन, ठीक है, to protect the child from any kind of injury, किसी भी प्रकार की इंजरी से बचाने के लिए it include maintenance of personal hygiene, ठीक है, व्यक्ति का जो पर्सनल हाइजीन पर हम ध्यान देते हैं, मेंटेनेंस उसका रखेंगे, ठीक, बॉडी टेम्परेचर उसका मेंटेन करेंगे, रेस्ट एंड स्लीप प्रॉपर तरीके से वो रेस्ट कर सके, स्लीप कर सके, ठीक है, सो सके आराम से। एक्सरसाइज है, training of child regarding health healthy habits, ठीक है, यानी कि ट्रेनिंग ऑफ चाइल्ड, बच्चे को हम एक ट्रेनिंग प्रदान करते हैं जिससे उसके अंदर जो है हेल्दी हैबिट्स आ सके, ठीक है, वो हेल्दी हैबिट्स को फॉलो कर सके, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा monitoring of growth and development, ठीक, it helps in identification of any deviation from normal, ठीक है। तो हम मॉनिटरिंग करते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की प्रॉपर तरीके से, और ऐसा किस लिए करते हैं, हम इसलिए करते हैं कि, कि हर कुछ ऐसा तो नहीं है कि नॉर्मल से मतलब जैसा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होना चाहिए वो ऐसा तो नहीं हो रहा है कि वो उससे हटकर हो रहा हो, ठीक है। तो इसीलिए हम जो है यहाँ पे रेगुलर मॉनिटरिंग करते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, क्लियर है। चलिए चलिए नेक्स्ट हमारा इम्यूनाइजेशन, ठीक है, यानी कि टीकाकरण हो गया, ठीक है। तो टीकाकरण में हम क्या करते हैं, protected from six preventable disease, यानी कि इम्यूनाइजेशन कराते हैं जिससे कि बच्चों को छः जो है जानलेवा बीमारियों से बच्चों की सुरक्षा की जा सके, ठीक है। अब वो जानलेवा बीमारियां कौन कौन सी हैं सिक्स, तो याद रखिएगा ट्यूबरक्लोसिस हो गई, टिटनस हो गया, डिप्थीरिया हो गया, वूपिंग कफ हो गया, मिसल्स हो गया और पोलियोमाइलाइटिस हो गया, राइट। तो ये छः जानलेवा बीमारियों से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, बच्चे का टीकाकरण करते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है early recognition and treatment of ailments, ठीक है। आइलमेंट का मतलब क्या होता है, डिजीज़, यानी कि कोई भी बीमारी, ठीक है। तो किसी भी बीमारी को शुरू होने से पहले हम क्या करेंगे, उसके रिकॉग्नाइज कर लेते हैं और उसी के अकॉर्डिंग जो है हम उसका ट्रीटमेंट करेंगे, ठीक है। तो it is a very important to recognise ailment as early as possible so that timely treatment and care can be performed, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था अर्ली रिकॉग्निशन, किसी भी बीमारी को अगर पहले से ही आप उसको देख लें, ठीक है, जांच लें, ठीक, तो हम क्या करेंगे उसी के अकॉर्डिंग जो है उसका ट्रीटमेंट करेंगे और वो जो बीमारी है, ठीक है, बच्चे को जो हम केयर प्रदान करते हैं वो ईजिली हो सकती है, ठीक है, उसको हम ईजिली कवर कर सकते हैं किसी भी बीमारी को, ठीक है। अब होता क्या है कि अगर बीमारी एकदम आपने उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया तो उसको क्या होता है, सही होने में काफ़ी टाइम लगता है, राइट। चलिए आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इस वीडियो से रिलेटेड या आपकी जो भी कोई क्यूरी है या कोई आपको टॉपिक पूछना है तो उससे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, उसका आंसर देने में मुझे खुशी मिलेगी। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, take care, bye bye, thank you so much.